आज हम पढ़ेंगे कक्षा दस Hindi CourseB की पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग दो से Bade Bhai Sahab पाठ के Pathit Gadyansh. विद्यार्थी इस बात पर ध्यान दें कि किसी भी पाठ या कविता से संबंधित किसी भी तरह के प्रश्न का उत्तर देने से पहले उस पाठ या कविता को ध्यानपूर्वक पढ़ना और समझना बहुत ज़रूरी है। प्रस्तुत पाठ का सार, मुख्य बिंदु, व्याख्या, MCQ और प्रश्नोत्तर आप मेरी पुस्तक समाधान से प्राप्त कर सकते हैं। पुस्तक समाधान अमेज़ॉन तथा सर्वभाषा डॉट इन पर उपलब्ध है। इस कविता से संबंधित नोट्स प्राप्त करने के लिए आप मेरी Website W W dot Madhukalash dot in पर विजिट करें। मैं गद्यांश नहीं पढ़ूंगी, सिर्फ प्रथम पंक्ति और अंतिम पंक्ति पढ़ूंगी। इस गद्यांश की पहली पंक्ति है, इस तरह अंग्रेजी पढ़ोगे तो जिंदगी भर पढ़ते रहोगे और एक हर्फ ना आएगा। गद्यांश की अंतिम पंक्ति है, फिर भी तुम कैसे आशा करते हो कि तुम यूं खेल कूद में वक्त गंवाकर पास हो जाओगे। और इस गद्यांश का पहला प्रश्न है, पाठ तथा लेखक का नाम लिखिए। क मुंशी प्रेमनाथ, ख मुंशी प्रेमचंद, ग मुंशी प्रेम कुमार, घ मुंशी प्रेमराज। और इसका सही उत्तर है ख मुंशी प्रेमचंद। प्रश्न दो, Bade Bhai Sahab ने इस गद्यांश में अंग्रेजी के बारे में क्या विचार प्रकट किए हैं? क विद्वान भी शुद्ध अंग्रेजी नहीं लिख सकते, ख अंग्रेजी पढ़ोगे पर एक हर्फ ना आएगा, ग अंग्रेजी पढ़ना कोई हंसी खेल नहीं, घ सभी। और इसका सही उत्तर है घ सभी। प्रश्न तीन, छोटे भाई से बड़े भाई ने अपने बारे में क्या कहा? क हमेशा रोता रहता हूँ, ख हमेशा सोता रहता हूँ, ग हमेशा पढ़ता रहता हूँ, घ हमेशा उपदेश देता रहता हूँ। और इसका सही उत्तर है ग हमेशा पढ़ता रहता हूँ। प्रश्न चार, ऐरा गैरा नत्थु खैरा मुहावरे का सही अर्थ है क समझदार व्यक्ति, ख बेकार व्यक्ति, ग महत्वहीन व्यक्ति, घ आलसी व्यक्ति। और इसका सही उत्तर है ग महत्वहीन व्यक्ति। प्रश्न पांच, घोंघा होना मुहावरे का सही अर्थ है क चालाक होना, ख बुद्धिमान होना, ग मूर्ख होना, घ बेमिसाल होना। और इसका सही उत्तर है ग मूर्ख होना। अगला गद्यांश, शैतान का हाल भी पढ़ा ही होगा। और इस गद्यांश की अंतिम पंक्ति, सफल खिलाड़ी वह है जिसका कोई निशाना खाली न जाए। इस गद्यांश का पहला प्रश्न, शैतान को अभिमान क्यों हुआ था? अभिमान करने से क्या परिणाम निकला? क कि ईश्वर का उससे बढ़कर सच्चा भक्त कोई है ही नहीं, स्वर्ग से नर्क में ढकेल दिया गया। ख कि वह ईश्वर का सच्चा भक्त है और उसे स्वर्ग में ढकेल दिया गया। ग कि वह अमीर व्यक्ति है और उसे नर्क में ढकेल दिया गया। घ कि वह बहुत बुद्धिमान है और उसे स्वर्ग भेज दिया गया।
और इसका सही उत्तर है क, कि ईश्वर का उससे बढ़कर सच्चा भक्त कोई है ही नहीं, स्वर्ग से नर्क में ढकेल दिया गया। प्रश्न दो, भीख मांग मांग कर कौन मरा था और क्यों? क, शाही रूम अत्याचार के कारण, ख, शाही रूम विद्रोह के कारण, ग, शाही रूम अहंकार के कारण, घ, शाही रूम बगावत के कारण। और इसका सही उत्तर है ग, शाही रूम अहंकार के कारण। प्रश्न तीन, सफल खिलाड़ी किसे कहते हैं? क, जिसके सभी निशाने खाली जाएं, ख, जिसका कोई निशाना खाली ना जाए, ग, जिसके दो निशाने खाली ना जाएं, घ, जिसका सिर्फ एक निशाना खाली जाए। और इसका सही उत्तर है ख, जिसका कोई निशाना खाली ना जाए। प्रश्न चार, दांतों पसीने आना मुहावरे का सही वाक्य में प्रयोग है। क, कक्षा में प्रथम आने पर दांतों पसीने आ जाते हैं। ख, मैंने पढ़ाई नहीं की तो माँ के दांतों पसीने आ गए। ग, बेटी की शादी करने में तो दांतों पसीने आ जाते हैं। घ, क्रिकेट मैच में खिलाड़ियों के दांतों पसीने आ जाते हैं। और इसका सही उत्तर है ग, बेटी की शादी करने में तो दांतों पसीने आ जाते हैं। प्रश्न पाँच, अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरे का सही अर्थ है। क, चोरी चोरी प्रवेश करना, ख, योग्यता ना होने पर भी मूल्यवान वस्तु मिल जाना, ग, योग्यता होने पर भी मूल्यवान वस्तु मिल जाना, घ, योग्यता होने पर भी मूल्यवान वस्तु ना मिल जाना। और इसका सही उत्तर है ख, योग्यता ना होने पर भी मूल्यवान वस्तु मिल जाना। अगला गद्यांश, उन्होंने भी उसी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब मैंने शुरू किया। और इसकी अंतिम पंक्ति है, बुनियाद ही पुख्ता ना हो तो मकान कैसे पायदार बने। प्रश्न एक, Bade Bhai Sahab ने किस उम्र में पढ़ना शुरू किया था? का उसी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब लेखक ने शुरू किया। ख, Bade Bhai Sahab पढ़ते ही नहीं थे। ग, बड़ी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब लेखक ने पढ़ना छोड़ा। घ, कम उम्र में पढ़ना शुरू किया था। और इसका सही उत्तर है क, उसी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब लेखक ने शुरू किया। प्रश्न दो, Bade Bhai Sahab तालीम जैसे महत्व के मामले में जल्दबाजी से काम लेना क्यों नहीं पसंद करते थे? क, आलीशान महल की बुनियाद खूब मजबूत डालना चाहते थे। ख, क्योंकि एक साल का काम दो साल में करना चाहते थे। ग, तालीम के भवन की बुनियाद खूब मजबूत डालना चाहते थे। घ, क्योंकि मकान पायदार बनाना चाहते थे। और इसका सही उत्तर है ग, तालीम के भवन की बुनियाद खूब मजबूत डालना चाहते थे। प्रश्न दो, बुनियाद ही पुख्ता ना हो तो मकान कैसे पायदार बने? पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। क, बुनियाद पुख्ता होगी तभी मकान बनेगा। ख, अगर नींव मजबूत नहीं होगी तो मकान कैसे मजबूत बनेगा? ग, बुनियाद ही पुख्ता नहीं होगी तो मकान नहीं बन पाएगा। घ, नींव होगी तभी मकान पायदार बनेगा। और इसका सही उत्तर है ख, अगर नींव मजबूत नहीं होगी तो मकान कैसे मजबूत बनेगा।
प्रश्न चार, बुनियाद ही पुख्ता का अर्थ है क तालीम मजबूत होना, ख मकान मजबूत होना, ग पाए मजबूत होना, घ नींव मजबूत होना। और इसका सही उत्तर है घ नींव मजबूत होना। प्रश्न पाँच, Bade Bhai Sahab एक साल का काम कितने साल में करते थे? क एक साल का काम तीन साल में करते थे, ख एक साल का काम दो साल में करते थे, ग एक साल का काम दो और कभी-कभी तीन साल में करते थे, घ एक साल का काम तीन साल में और कभी-कभी चार साल में करते थे। और इसका सही उत्तर है ग एक साल का काम दो और कभी-कभी तीन साल में करते थे। मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Madhu Kalash चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।